इस वीडियो में हम लोग आपको वी आर कैम बलब कैमरा कैसे यूज होगा उसके बार में डिटेल में बताएंगे इसकी जो एप है उसका नाम है वी 380 प्रो और यह डिरेक्ट पावर से चलता है जैसे घर में हम लोग नॉर्मल होल्डर लगा होता कोई वैसे ही चलता है यह व और दो कलर में आता है गोल्डन और वाइड वह स्टॉक के इसाफ से होता है कि स्टॉक में कौन सा कलर अब लेबल है उसे साफ से आपके पास बलब कैमरा आएगा दोनों की वर्किंग सेम है तो यह इसका लेंस है 360 डिग्री 360 डिग्री पूरा दिखाता है और यहां से यह मै स्पीकर है और आगे यहां पर इसका यहां पर लेफ्ट साइड पर यह रीचेट का पॉइंट है इसके अंदर आप पिन डालोगे यह साथ में पिन भी आती है लंबी से रही तो अगर आपको इसका सीरियल नंबर नहीं मिलेगा या इसके अंदर पासवर्ड गलत लग जाए और नहीं मिलेगा और इसके अंदर यह से चूड़ी की तरह जाएगा तो इसके अंदर कोई बैटरी नहीं होती है ड्रेक्ट पावर से चलता है तब तक स्विच ओन रहेगा यह चलता रहेगा स्विच बंद करोगे तो बंद हो जाएगा तो अब हम लोग इसके आपको वर्किंग दिखाएंगे कैसे इसको करना है हमने ओल्रेडी एक सेटप किया हुआ हम लोग आपको दिखाते हैं यहां पर तो यह दिखिए यहां पर हमने ओल्रेडी एक कैमरे को यह क्रेंड देकर यहां पर दिखिए यह क्रेंड दिया हुआ ह यह हमने फिट किया हुआ है तो यह आपको अम लोग छिला के लिखाएंगे अभी अब यह अब बटन ओन कर दिया इसका पीछे जो वायर जा रही है पावर लगा हुआ हम ने उसका बटन ओन कर दिया ओन करने के बाद आपको एक मिनिट के लिए वेट करना है कि यह दिखिए इसके अंदर पावर आगी यह ओन होने के बाद इसके यहां पर लेफ्ट साइड पर जो री सेट का पॉइंट बना हुआ है यह वाला इसके अंदर आप डालेंगा ऐसे आपको क्लिक मैसूस होगा तो इसको आपने एक सेकिंड लिए से प्रेस करके किसी पीन की साथ में आई हुई है उसको ऐसे एक सेकंड लिए री सेट कर देना इसको तो यह बोल रहा है अब लास्ट में बोलेगा एक्सेस पॉइंट अस्टैबलिस्ट जो इसकी एप है जब इसके असे पॉण्ड स्टैबलिस्ट हो गया है तो इसका जो सीरीयल नंबर है वह एंभी से स्टार्ट होता है आपने अपने फोन की वाइफाई सेटिंग के अंदर जाना है तो आप यहां देखेंगे एक आपको एमवी नाम से सीरियल नंबर मिल जाएगा जो की इस कैमरे का सीरियल नंबर है तो इसके उपर आपने क्लिक करना है एप पहले इंस्टॉल कर लेना आपने V380 Pro एप है वह आपने इसको यहां पर लिखा जाएगा Connected कुछ फोन के अंदर लिखाएगा Connected No Internet और यहां पर एक option भी आता है जिसमें आपसे पुछेगा कीप वाइफाई ओन कीप वाइफाई तो उसके ओपर आपने क्लिक कर देना है यह फॉन से आपकोAwका क्रूंसा मोदल तो तो सब फोन की सैटिंग अलग वतली है तो यह पर आपसे पुछेगा कीप वाई यहा कीप वाइपर ओन उसको आप क्लिक कर देना तो हमारे पास देखिए हमने एप ओपन करते हैं वी 380 प्रो यहां पर आप से यूजरने पासवड बनाने के लिए कहेगा एप का यूजरने पासवड आप चाहो तो बना सकते हो नहीं तो आप ट्राइब आइन अकाउंट भी कर सकते हो इस पर क्लिक करना है और यहां से आपने इसको कॉंट कॉंटिन्यू करने के बाद यहां पर देखिए आपको पूछ रहा है कि आपको इस डिवाइस को अपने घर के जो ओफिस में वाइफाई लगा हूँ अससे कनेक्ट करना है तो आप कनेक्ट पर क्लिक कर सकते हो आप से यह आप से आगे पूछेगा क्या आप उसका यूजरन पर इक प्लस का अइकन है को प्लस को ख्लिक कर देना है यह देखिए यहां पर यह एड हो गया या विलैन ओंलाइन या भी इसके वाइफाइ से क्नेक्ट हो गया गया अब जब हम लोग इसको प्लें के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको एक पासवर्ड सेट करने का याद रहें उपर नीचे दोनों जगा जो प्यासवर्ट डालना है कन्फर्म वाला भी वो दोनों सेम होने चाहिए अगर दोनों अलग-अलग होंगे तो यह आपको एर्र देगा कि कन्फर्म देखें दिखा रहा है पासवर्ट मैच नहीं कर रहा तो हमने पासवर्ट दोनों मैच कर गए है अब इसके बाद हम लोग करेंगे कन्फर्म और ऊपर हमने थ्री नहीं डाला था यहां हमने करते त्री अब देखिए उपर वी वाम में वान टू-3456 है नीचे भी सेम है दोनों पासवर्ट मैच कर गए आप हो गया अब इसको किया ओकि यह दखिए है इसमें खूप और आपका चल रहे हैं यह कैमरा ओने के बाद यहां पर इसकी सेटिंग आ रही है जैसे यह फुल-स्क्रीन करने के लिए सैटिंग अंयित यहां पर इसका साउंड अगर आ सुनना जो आवाज इसमें आ रही है वह सुननीए तो इसको आप ऊपन कर सकते हो अगर आपको कोई भेज नहीं है तो यहां पर क्लिक करेकर रखेंगे आप तो यहां से तो आपको बार बार निकालने की जुरूत नहीं है तो मोर के अंदर जो है इसमें जो आपका डिस्प्ले मोड है जो यह डिस्प्ले मॉड अगर कैम्रा आपका कैमरा उल्टा लग गया तो आपको उसको उतार कर सही करने के जुरत नहीं है निकालना नहीं तरहिए यहाई से आप उसको रूटेट कर सकते हैं यहाँ पर लाइट कंट्रोल है आपको light जो है camera की on रखनी है यह देखिए on होगी है light on करने के बाद on होगी है off करेंगे light off होगी है auto पर करेंगे तो अपने आप यह sensor के हिसाफ से on हो जाएगा अधेरा होने पर और off हो जाएगा आप मैनुल भी कर सकते हैं और auto पर भी रख सकते हैं अपने sensor के साफ से वो चलेगा तो यहां पर बाइड़ वाल ओटो है आप ओन ओफ ही यहां से light को control कर सकते हैं दूसरा इसके अदर जो है image setting जो image की quality आपको color चाहिए ब्लैक नवर चाहिए जो automatically चाहिए तो वो setting भी यहां प की setting है बैक आने के बाद settings में जाना आपको यहां पर settings लास्ट में दी हुई है setting setting में जाना है setting में जाने के बाद यहां पर network setting यह बाकि और settings भी हैं तो मैं आपको इस में में दो settings बताऊंगा network की और record की जो record की setting है वो basically आपके memory card के लिए जैसे यह memory card डाल दोगे memory card आपको format करके डालने अगर नहीं format किया होगा तो यहाँ पर memory card डालने के बाद format SD card पर click कर देंगे तो यहां से भी format हो जाएगा और जब memory card डला होगा तो यह options आपके highlight हो जाएगे आपको continue recording करनी है 24 घंटे की तो आप continue recording को on कर देंगे अगर आप चाहते हो कि आपको image recording मतलब motion detection recording करनी है तो आप image recording को on करेंगे और आपको audio भी record करनी है साथ में वीडियो के साथ तो audio recording का option भी आपको on करना है तो यह SD card की recording है SD card आपने जो भी डालना है 32 GB 64 GB बैटर आप format करके डालिए memory card विल्कुल को खाली होना चाहिए और आपका SanDisk का जो original memory card आता है अगर वह डाले तो ज्यादा better option है SanDisk का या Samsung का तो यह record की setting इसके इलावा हम लोग आप चलते हैं network setting के अंदर जो main setting है अगर आपको इसको अपने घर के या office में वाइफाई लगा उससे connect करना तो वह कैसे होगा अगर आप नेटवर्क सेटिंग अंदर जाएंगे तो अभी यह क्या है AP horsepower मलब जो camera का उससे connected है अब हम लोग क्या चाहरे है जो घर में वाइफाई वह लगा उससे connect करना है तो आपको सबसे पहले तो मोड चेहने करना है इसको वाइफाई वाले मोड पर लेकरने अब आ रहा है प्लीज स्लेक्ट वाइफाई जो आपके घर में वाइफाई लगाऊ उसको बाद इसको ख्लिक करने के बाद जितने भी आपके घर के आसपास या ओफिस पर वाइफाय लगे सभी के नाम आ जाएंगे आपको अपना वाइफाय सेलेक्ट करने अगर हमारे वाइफाय का जो पासवर्ड हो अपने अपने उठा लेगा यह अब चेक कर सकते हैं यहां पर आ मिनिट लेगा यह आपका यह वाइफाय से क्नेक्टिविटी बना देगा वाइफाय की जो रेंज है वह आपको वाइफाय इसके पास रखना है दो से तीन मिटर की दूरी के अंदर ज्यादा दूर नहीं होना चाहिए फिर यह क्या है उसको क्नेक्ट नहीं कर पाएगा प्र तो आप हमें जो भी पासवर्ड आपको यह डालना है जो पासवर्ड आपने डिवाइस का रखा ओंगा जैसे अगर आप आप पासवर्ड भूल जाये जिसको पासवर्ड आप CC तो आपको इसको reset करना है पिन को इसके अंदर डाल कर एक से दो मिंट तक बटन प्रेस करके रखना है यह reset हो जाएगा और दुबारा से आप इसको set कर सकते हैं और password अगर correct होगा तो आपका camera चलता रहेगा फिर भी अगर कोई issue हो आपको तो यह number है इस number पर बलब का और यह card क फोटो आपने send करना है WhatsApp करना है हम लोग आपको help करेंगे thank you